शाम के चार बजते ही मन करता है कुछ चटपटा खाने का। घर में रोटियां बच जाती हैं बट रोटियां खाने का किसी का मन नहीं होता। तो आज हम रोटी से ही बनाएंगे एक नए तरीके की बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी रेसिपी। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए यहाँ पर हमने एक बोल में लिया बारीक कटा हुआ पालक, बारीक कटी हुई प्याज, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ गाजर, आधा बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च और थोड़ा सा हम इसमें अदरक को भी ऐसे ग्रेट करके डालेंगे। आप चाहें तो अदरक का पेस्ट भी डाल सकते हैं। ये देखिए, आप अपनी पसंद की और भी सब्जियां इसमें ऐड कर सकते हैं। लगभग तीन बड़े चम्मच हम इसमें लेंगे बेसन, साथ में हम लेंगे दो से तीन चम्मच के जितनी ही सूजी, एक छोटी चम्मच अजवाइन, स्वाद के अनुसार नमक, फिर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, तीन बड़े चम्मच दही डाल करके सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाना है। ज़रूरत के हिसाब से हम इसमें पानी भी ऐड करेंगे। तो ये देखिए, इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके हमें इसका गाढ़ा सा पेस्ट तैयार करना है। दही बहुत ज़्यादा फीकी नहीं लेनी है, ज़्यादा खट्टी भी नहीं लेनी है। अगर आप दही नहीं डालना चाहते हैं तो दही की जगह नींबू के रस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पानी डाल करके हमने इस तरीके का इसका बैटर रेडी किया है। इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। अगर आप तीखा नहीं पसंद करते हैं तो इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। ये देखिए, अच्छे से मिक्स कर दिया। अब इसे रख देते हैं साइड में। चाहे तो आप इसमें चुटकी भर के जितना बेकिंग सोडा या फिर इनो भी डाल सकते हैं। अब आपको ले लेनी है रोटी, जो बची हुई रोटी रखी है वही ले लीजिए या फिर आप ताज़ी रोटी भी ले सकते हैं। इसमें हमने एक चम्मच शेजवान चटनी डाल करके इसे लगा दिया। और ये हमने जो सब्जियों का बेसन सूजी का जो बैटर तैयार किया है वो हमें इसके ऊपर डालना है और इस तरीके से पतला पतला फैला देना है। तो पूरी रोटी के ऊपर पतली सी लेयर लगा दीजिए। मैंने यहाँ पर शेजवान चटनी का इस्तेमाल किया है, आप हरी चटनी या टोमेटो केचप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए, पूरे में फैला दिया। अब गैस पे हमने एक तवा रखा है, इसको थोड़ा सा हम चिकना कर लेंगे और इसके ऊपर हम ये रोटी रख देंगे। अब इसे हम ढक देंगे, फ्लेम को कर देंगे लो और लो फ्लेम में ही हम इसे लगभग दो मिनट तक पकने देंगे। दो मिनट हो गए हैं, ढक्कन हटाकर चेक कर लेते हैं। आप देखेंगे बेसन थोड़ा सा सेट हो जाएगा तो ऊपर थोड़ा सा तेल डाल दीजिए और सावधानी से इसे पलट दीजिए, क्योंकि ऊपर का जो बैटर है वो अभी पूरी तरीके से सेट नहीं हुआ है। तो पलट करके इसे ढक करके फिर से दो मिनट के लिए पका लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से अब ढक्कन हटा लेते हैं और इसे दबा दबा के अच्छे से सेक लीजिए ताकि सब्जियां और जो बेसन हमने इसमें लिया है, बेसन का पेस्ट है, वो कहीं से भी कच्चा नहीं रहना चाहिए। तो ये देखिए, इसे फिर से पलट देंगे और अभी आप देख सकते हैं वैसे तो ये पक चुका है, लेकिन थोड़ी सी कसर इसमें बाकी है। तो थोड़ा सा हम इसके ऊपर पहले घी लगाएंगे, फिर हम इसे अच्छे से क्रिस्प करेंगे। तो ये देखिए, पलट दिया और फिर से हम इसे दबा दबा के अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक सेक लेना है, जिससे कि सारी चीज़ें अच्छे से कुक हो जाएंगी और ये रोटी की बहुत ही हेल्दी सी रेसिपी तैयार होने वाली है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसे दबा दबा के अच्छे से सेका है।
तो जब भी आपके घर में रोटियां बच जाएं और आपको समझ ना आए कि क्या बनाएं जो हेल्दी हो, तो ये वाली रेसिपी बना लीजिएगा। ढक करके हमने इसे इस तरह से दबा दबा के अच्छे से सेक लिया है। ये देखिए, ये बहुत अच्छे से सेक गया है, कहीं से बिल्कुल भी कच्चा नहीं है। तो इसे निकाल लेते हैं और इस तरीके से कट कर लेंगे। आप चाहें तो इसके ऊपर चीज़ डाल भी सकते हैं। चीज़ डाल के इसे दो मिनट के लिए मेल्ट होने के लिए पका लीजिए और फिर इसे बच्चों को भी दीजिए, शौक से खाएंगे। तो बहुत ही मज़ेदार सी हमारी ये बची हुई रोटी की रेसिपी तैयार है।